हेलो दोस्तों, तो दोस्तों आप लोग कैसे हैं? जो है आप लोग का एग्ज़ाम का तैयारी बहुत ही अच्छा से चल रहा होगा। तो दोस्तों आज जो है हम लाए हैं Static GK का क्वेश्चन। ओके, दस क्वेश्चन है, तो ये जो है आप लोग जो है दस क्वेश्चन बनाइए। ओके, वीडियो जो है लास्ट तक देखिए, बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा, नया भी, और आपको जो है पहले से भी आता होगा। तो आप जो है देखिए कि दस में आपको कितना का आंसर आपको पता था, और आप जो है कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। ओके, और यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, और यदि वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक भी कीजिएगा। ओके, तो आइए जो है आज का वीडियो स्टार्ट करें, और आप लोग अच्छा से एग्ज़ाम का तैयारी करते रहिए। RRB NTPC CBT two का भी एग्ज़ाम डेट जो है आ गया है, लेकिन थोड़ा जो है प्रोटेस्ट भी हो रहा है, और वो जो है जायज़ भी है। और अब तो ग्रुप डी में भी जो है दो एग्ज़ाम कर दिया है, तो ये सब तो थोड़ा लफड़ा का काम कर रहा है, फंसाने का स्टूडेंट के साथ, मतलब जैसे कि टाइम पास एक तरह से। सीबीटी वन दीजिए, फिर उसमें लगेगा टाइम, फिर आप जो है टू दीजिए, इसी में आपका जो है मतलब एक, एक से दो साल पास हो जाएगा, ठीक है ना। मतलब टाइम टेकन करने के लिए ये सब काम हो रहा है, तो ये अच्छी बात नहीं है। और आरआरबी जो है एनटीपीसी में मतलब जो है अधिक लड़के को दिया जाता चांस, तो सीबीटी टू के लिए अच्छा रहता। ओके, अधिक स्टूडेंट को चांस मिलता, और फिर जो है उसमें अपना जो है अलग अलग पोस्ट वाइज अपना बांटता कि आपको इसमें फाइनल हुआ है, आपका जो है इसमें भी है, इसमें भी, इसमें भी है, आप अपना जो है स्कोर के अनुसार उसको मिलेगा। तो अभी ही छांट दिया, मतलब कोई इसका ज़रूरी नहीं था अभी। चलिए देखिए करता क्या है Railway, वैसे आप लोग जो है प्रोटेस्ट करते रहिए, अच्छा रहेगा। ओके, क्योंकि आंदोलन से ही बहुत कुछ हासिल होता है। चलिए तो हम लोग पहला क्वेश्चन देखें। पहला क्या है कि बाह्य अंतरिक्ष में चलने वाला पहला अंतरिक्ष यात्री कौन थे? तो आपका ऑप्शन है Neil Armstrong, Yuri Gagarin, Alexei Leonov, Dave Scott. तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, जो है एलेक्सी लियोनोव। ये जो है कहाँ के थे यात्री? रूस के थे। ओके, चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो। आप लोग अपना देखते रहिएगा कि आपका दस में कितना होता है सही। ओके, चलिए दो नंबर क्या है, किस यूरोपीय राजनेता को आयरन चांसलर कहा जाता था? मतलब या फिर जो है कहा जाता है, जो भी, ये सब स्टैटिक अस्थाई हो चुका है। तो आपका ऑप्शन है William one, Moltke, Otto von Bismarck, Metternich. तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा option C Otto von Bismarck. Okay, ये बिस्मार्क जो था वो एक तरह से जो है यूरोपीय देश जर्मनी, ओके, इसका जो है राज नेता था और जितना भी जर्मन भाषी मतलब क्षेत्र था उसको ये जो है इकट्ठा कर दिया था। ओके, तो इसीलिए इसको जो है मतलब आयरन चांसलर भी कहा जाता है। और इसी के जो नाम से मतलब जैसे कि लौह पुरुष जो होता है वो, और जो है इसी के नाम से भारत के जो बिस्मार्क हैं कौन है, भारत के जो है लौह पुरुष कौन है, सरदार पटेल हैं। तो जो है वो मतलब ओरिजिनल में जो बिस्मार्क हैं, जो आयरन चांसलर हैं, इस जिनसे प्रेरित होकर ये नाम आ, सरदार पटेल को पटेल को भी जो है दिया गया है। तो जो है यही थे, मतलब ओटो वॉन बिस्मार्क ही थे। कहाँ के? जर्मनी के। ओके, चलिए आगे देखें क्वेश्चन नंबर तीन, निम्नलिखित में से कौन अंग्रेजी का प्रसिद्ध लेखक है? आपका ऑप्शन है अमृता प्रीतम, महादेवी वर्मा, आशापूर्ण देवी, मुल्कराज आनंद। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, मुल्कराज आनंद जो है वो सिर्फ जो है मतलब अंग्रेजी में लिखते हैं। ओके, अंग्रेजी लेखक हैं। और सब हिंदी, पंजाबी, बांग्ला। चलिए चौथा नंबर, चांद पर उतरने वाला दूसरा आदमी कौन था? आपका ऑप्शन है Yuri Gagarin, Neil Armstrong, Buzz Aldrin, Michael Collins. तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी बज एल्ड्रिन। जो है नील आर्मस्ट्रॉन्ग और बज एल्ड्रिन जो है मतलब एक साथ ही गए थे। प्रथम आदमी ये थे, दूसरा आदमी ये थे, है ना, उन्नीस सौ उनहत्तर में। चलिए आगे देखें, पांचवा नंबर, चंद्रमा के पिछले पार्श्व की फोटो किसने ली थी? ये सब सैटेलाइट का जो है नाम है। आपका ऑप्शन है वाइकिंग प्रथम ने, वाइकिंग द्वितीय ने, लूना तृतीय ने, मैराइनर नवम ने। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी लूना तृतीय, जो कि उन्नीस सौ उनसठ में, उन्नीस सौ उनसठ फिफ्टी नाइन में भेजा था कौन? रूस, जो उस समय सोवियत संघ कहा जाता था। चलिए आगे देखें छठा नंबर। छठा क्या है? समुद्री रास्ते से सर्वप्रथम संपूर्ण पृथ्वी का चक्कर लगाने का श्रेय किसे दिया जाता है? आपका ऑप्शन है Bartholomew Dias, Ferdinand Magellan, James Cook, Juan Sebastian. तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी फर्डिनेंड मैगलन। ये कहाँ के यात्री थे? पुर्तगाल के यात्री थे। ओके, चलिए आगे देखें सतवां नंबर। सतवां क्या है? निम्नलिखित में से किसे वाक्पटु वक्ता कहा जाता है? ओके, तो आपका ऑप्शन है गोपाल कृष्ण गोखले, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी, दादा भाई नेहरू जी। तो ये तो एकदम ज़्यादा आसान क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए गोपाल कृष्ण गोखले। चलिए आगे देखें आठ नंबर। आठ नंबर क्या है? हस्तलिपियों के मूल संस्थापक और कौटिल्य के अर्थशास्त्र के संपादक कौन थे? जो कौटिल्य के अर्थशास्त्र था उसका संपादक जो थे वो थे कौन? और यही आदमी जो है मतलब हस्तलिपि का भी संस्थापक कहे जाते हैं। आपका ऑप्शन है श्रीकांत शास्त्री, श्रीनिवास अयंगर, जो है आर शास्त्री, विलियम जोन्स।
तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा, और ये बहुत इम्पोर्टेंट है क्वेश्चन। ओके, ये अच्छा अच्छा जो है एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी आर श्यामा शास्त्री। चलिए आगे देखें, नौ नंबर, नौ नंबर क्या है? अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम भारतीय अमेरिकी कौन है? मतलब भारत, भारतीय अमेरिकी जब आता है ना तो इसका अर्थ होता है कि भारत में जन्मी हो और अमेरिका में बड़ी हुई हैं, अमेरिकी जो है नागरिकता उनको मिला हुआ है। चलिए ऑप्शन आपका है बछेंद्री पाल, हरवंश कौर, ज्योतिर्मयी सिकंदर, कल्पना चावला। तो ये तो एकदम आसान क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी कल्पना चावला। चलिए और आज का अंतिम क्वेश्चन देखें क्या है। दस नंबर क्या है? संसार में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? आपका ऑप्शन है Bachendri Pal, Junko Tabei, Yoko Ono, Aung Sung. तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी जुंको तबई, जो उन्नीस सौ पचहत्तर में, ओके, जुंको तबई जापान की। और पहला जो भारतीय थी महिला वो थी कौन? बछेंद्री पाल। कब? उन्नीस सौ चौरासी में। इस पे भी आता है। ओके चलिए तो दोस्तों आपको दस में कितना हुआ सही आपका कमेंट कीजिए, और यदि जो है वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिए। ओके, और जो है इसी तरह की जो है इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल के साथ बने रहें। और आप यदि जो है अभी, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो अच्छा से तैयारी करते रहिए। मिलते हैं एक अच्छी सी जो है इन्फॉर्मेटिव न्यू वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।